नमस्कार, प्रकाशित आयुर्वेद की एक और नई वीडियो में हम आपका स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही सामान्य समझे जाने वाले किंतु बहुत ज़्यादा परेशान करने वाले एक विषय के बारे में, जिसका नाम है सिर में होने वाली रूसी की समस्या। दोस्तों, रूसी की समस्या आज बहुत सारे लोगों में पाए जाने वाली समस्या बन चुकी है और स्त्री और पुरुष दोनों को ही समान रूप से यह हो जाती है। इसका सबसे ज़्यादा असर हमारे बालों की जड़ों पर पड़ता है और उचित समय पर यदि इसका इलाज ना किया जाए या इसके समाधान की तरफ ध्यान ना दिया जाए तो यह धीरे-धीरे गंजेपन की समस्या को भी पैदा करने लगती है, क्योंकि कमज़ोर होती हुई जड़ों के कारण आपके बाल गिरने लगते हैं। किसी भी समस्या के समाधान के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि हम सबसे पहले उसके कारण क्या हैं और उससे बचाव के तरीके क्या हैं, इसके बारे में हम जानकारी रखें। तो इस वीडियो में हम आपको इन्हीं चीज़ों के बारे में जानकारी दे रहे हैं। वीडियो के आखिर में हम आपको रूसी को ख़त्म करने वाला एक बहुत ही अच्छा सफल अनुभूत नुस्खा बताएंगे, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम सिर में रूसी की समस्या को पैदा करने वाले कुछ प्रमुख कारणों के बारे में। तो रूसी की समस्या को पैदा करने वाला सबसे प्रमुख कारण है संपूर्ण शरीर और ख़ास तौर पर सिर की त्वचा में स्निग्धता अर्थात चिकनाई की कमी होनी या त्वचा का रूखा हो जाना। इसके अलावा पूरा पोषण ना मिल पाने के कारण भी कई बार सिर में रूसी की समस्या को पैदा होते हुए देखा जाता है। इसके अलावा दिमागी रूप से ज़्यादा थकाने वाला काम लंबे समय तक लगातार करते रहने से भी रूसी की समस्या पैदा हो जाती है। बहुत ज़्यादा गर्म जगह अथवा धूप के नीचे लगातार लंबे समय तक काम करते रहने से भी कई बार रूसी की समस्या पैदा हो जाती है, क्योंकि इस दशा में त्वचा के अंदर मौजूद स्नेह का संपूर्ण अंश सूरज की किरणों के द्वारा सूख जाता है। इसी तरह बहुत ज़्यादा ठंडी जगह पर रहने अथवा बहुत ज़्यादा ठंडी जगह पर काम करते रहने से भी रूसी की समस्या पैदा होती है, क्योंकि ठंडी जगह पर काम करने से त्वचा में मौजूद स्नेह का अंश जम जाता है, जिस कारण वह त्वचा को स्निग्धता प्रदान नहीं कर पाता है और रूखापन पैदा होने की वजह से रूसी पैदा हो जाती है। आधुनिक समय में रूसी की समस्या को सबसे ज़्यादा बढ़ाने वाला जो सबसे प्रमुख कारण है वह है केमिकल युक्त हेयर प्रोडक्ट्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होना। इसके अलावा बालों की साफ़ सफाई की तरफ, देखभाल की तरफ पूरी तरह ध्यान न देना भी रूसी की समस्या को पैदा करने लगता है। लगातार लंबे समय तक हाइपर एसिडिटी की समस्या या शरीर में पित्त की प्रकृति का निर्माण होना या बहुत ज़्यादा पित्त वाले आहार का सेवन करने से भी रूसी की समस्या को पैदा होते हुए देखा जाता है।
अब अगर बात करें रूसी की समस्या को रोकने के लिए कुछ उपाय के बारे में, हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो सबसे पहले आप ध्यान रखें कि आपका जो बाल पोंछने का तौलिया है और बाल संवारने का जो आप कंघा यूज़ करते हैं वो दोनों पूरी तरह साफ़ होने चाहिए। उनमें कोई भी गंदगी वगैरह लगी हुई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि गंदी चीज़ों को बालों में लगाने से बाल इन्फेक्टेड होते हैं और उसके कारण रूसी की समस्या पैदा हो सकती है। उसके बाद में आप ज़रूर ध्यान रखें कि अपनी बालों को आप नियमित रूप से साफ़ करें। बाल धोने के लिए बहुत तेज़ गर्म पानी अथवा बहुत तेज़ ठंडा पानी कभी भी प्रयोग नहीं करना चाहिए। तेज़ गर्म पानी और तेज़ ठंडा पानी दोनों ही बालों में रूसी को पैदा करने में बहुत बड़े सहायक होते हैं। इसलिए आप हमेशा बहुत हल्का गुनगुना गर्म पानी अथवा बिल्कुल ताज़ा पानी जो है बाल धोने के लिए आप वो प्रयोग कीजिए। खाने में बहुत ज़्यादा मिर्च मसालेदार पदार्थों का आप सेवन ना करें, बहुत ज़्यादा तला भुना आप ना खाएं, क्योंकि इससे शरीर में पित्त वृद्धि होकर के और बालों में रूसी की समस्या बढ़ती है। इसके अलावा जो भी हेयर प्रोडक्ट्स आप प्रयोग करते हैं अपने बालों के ऊपर प्रयोग करने के लिए, बालों को साफ़ करने के लिए, शैम्पू करने के लिए, ध्यान रखें कि वो केमिकल रहित हों, बहुत ज़्यादा केमिकल का प्रयोग उनमें ना हो। हर्बल प्रोडक्ट्स आप यूज़ करें, सबसे अच्छा रहता है। सप्ताह में दो बार किसी भी अच्छे तेल से आपको अपने सिर में मालिश ज़रूर करनी चाहिए। मालिश के लिए आप तिल का तेल प्रयोग कर सकते हैं, नारियल का तेल आप ले सकते हैं। इसके अलावा आंवला ऑयल काफ़ी अच्छा रहता है, मूंगफली का तेल भी प्रयोग किया जा सकता है। सिर की पूरी त्वचा पर और बालों की जड़ों में अच्छे तरीके से मालिश कीजिए सप्ताह में कम से कम दो बार। इस प्रयोग को करने से आपको बालों में रूसी की समस्या से काफ़ी हद तक छुटकारा मिल जाता है। अब हम बात करते हैं रूसी की समस्या को दूर करने वाले एक बहुत ही अच्छे सिद्ध नुस्खे के बारे में। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको चाहिए 50 ग्राम सरसों का तेल, उसके बाद में आपको चाहिए 50 ग्राम नारियल का तेल। इन दोनों को आप मिला लीजिए और इसमें नीम के पेड़ के ताज़े तोड़े गए 10-15 पत्ते आप डाल दीजिए। साथ में एक नींबू का रस और 5 ग्राम कपूर इसमें आप मिला दीजिए और एक स्टील के बर्तन में रख करके इसको बहुत हल्की आंच पर आप पकने के लिए रख दीजिए। जब हल्की आंच पर ये पकता रहेगा तब इसमें थोड़े-थोड़े झाग बनने शुरू होंगे और एक समय के बाद में ये झाग बनना बिल्कुल बंद हो जाएंगे। जब ये झाग बंद हो जाते हैं तब आप आग को बंद करके और बर्तन को ठंडा होने के लिए रखा रहने दें। ठंडा हो जाने के बाद इस तेल को छानकर आप साफ कांच की बोतल में भर लीजिए और हफ्ते में 3 बार इस तेल से आप अपने सिर पर मालिश कीजिए। पहले और दूसरे हफ्ते से ही आपको रूसी की समस्या में बहुत अच्छा आराम मिलना शुरू हो जाएगा।
तो दोस्तों, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में लगे घंटी के निशान को ज़रूर दबाइए, जिससे कि हमारी आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास तक सबसे पहले पहुंच सके। फ़िलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।